हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, bhu dossier FORM क्या होता है और काउंसलिंग में ये क्यों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। bhu में किसी भी कोर्स में आप एडमिशन लो, कहीं भी किसी भी फैकल्टी में आपको ये डोजियर फॉर्म भरना है और ये फॉर्म आपसे चार भराए जाते हैं। इसके लिए चार फोटोग्राफ भी आपको चाहिए होंगे। जैसा कि आप देख रहे होंगे, ये फोटोग्राफ का पेस्टिंग का जगह है, यहाँ पे आपको गोंद दे दिया जाएगा जिस भी फैकल्टी में जाओगे। अगर आप ये ऑनलाइन करोगे तो आपको ये देखने को जरूर मिलेगा, डाउनलोड करके इसको करना है। देखिए, इसमें जिस भी आप फैकल्टी में एडमिशन लोगे, पहले इसे पूरा देख लेते हैं ये है कैसा और इसमें क्या-क्या चीजें हैं, कौन सी चीजें ऑफिस यूज के लिए हैं और कौन सी चीजें आपके यूज के लिए हैं। इसमें से कौन सा हिस्सा आपको दे दिया जाएगा उसी समय और कौन सा हिस्सा आपको बाद में वापस कर दिया जाएगा। It means ये रिकॉर्ड के लिए रखा जाता है। समझ लेते हैं ये है क्या। देखिए, ये bhu का जो डोजियर फॉर्म आपको दिख रहा है, ये बेसिकली चार जगह जाता है। एक bhu के सेंट्रल ऑफिस में, एक जो है सिक्योरिटी के लिए जाता है स्टूडेंट वेलफेयर सेंटर में, दूसरा, तीसरा, सॉरी दो तो हमने बता दिया, तीसरा आपके फैकल्टी में रहेगा और एक जाता है डीन ऑफ स्टूडेंट के पास। मतलब चारों का चार जगह। आपको ये सब सुनना थोड़ा अजीब लग रहा होगा क्योंकि आप स्टूडेंट नहीं हो, आप मेरे बारे में जानते होंगे, मैंने MSW 1 रैंक के साथ किया है और अभी फाइनली मैं प्लेसमेंट में हूँ और जॉब कर रहा हूँ। तो ये जो एप्लीकेंट फॉर्म है ये सबको भरना है। सिटी डेलीगेसी क्या होता है ये भी समझाऊंगा, हॉस्टल अलॉटमेंट के लिए ये भी भरना है, ये भी समझाऊंगा। हॉस्टल अलॉटमेंट तो आप समझ रहे हो, सिटी डेलीगेसी मतलब जो लड़के सिटी में रहते हैं उनके लिए ये होता है, ठीक है। चलो अगला है डोजियर फॉर्म, यहां आपको दिख रहा होगा to be filled in quadruple quadruplicate, मतलब चार बार डुप्लीकेट करके लिखना है बाय ऑल स्टूडेंट। अब समझ में आ गया, ये डुप्लीकेट होगा, चार बार टोटल होता है, दोनों साइड होता है कभी कभी। ये पिछला देख सकते हो आप, इनरोलमेंट आने के बाद, अगर आप इनरोल्ड हैं पहले से तब। इनरोलमेंट क्या होता है, जब एडमिशन हो जाएगा आपको पता चलेगा। फिर हम जैसे ही यहाँ देखेंगे डीन और faculty of arts, BSc, sorry science, जो भी फैकल्टी हो लिख दोगे, LLB, लॉ, यहाँ फैकल्टी में लॉ आएगा ना कि LLB. I am seeking to admission to course. अब यहाँ क्या होता है, एक डिक्लेरेशन होता है, कोर्स का नाम यहाँ लिख देंगे, बीए आर्ट्स हमने लिख दिया, ईयर लिख दिया हमने 2021, सब्जेक्ट ग्रुप, मान लो आपको एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री मिला, इंग्लिश हिंदी मिला और हिंदी मिला या फिर संस्कृत मिला, जो भी सब्जेक्ट है यहाँ पे लिख देंगे और यहाँ रिक्वेस्ट करेंगे कि kindly I request you to allot me a seat in hostel, otherwise seek permission to stay in the city. ठीक है, आप मुझे हॉस्टल के लिए परमिट करो या सिटी में रहने के लिए परमिट करो, दोनों परमिशन यहाँ आपसे लेना पड़ेगा। बाकी ये कुछ नहीं है, आपको यहाँ एप्लीकेशन का साइन, एप्लीकेशन के लास्ट में एप्लीकेंट जो भी होंगे student, someone who is filling the document is signing here.
साइन करके आपको यहाँ पासपोर्ट साइज फोटो इसी साइज का फिक्स कर देना है और आपको काउंटर पे या फिर अपलोड करना है, जैसे भी इसे क्लियर कर देना है, ठीक है। अब अगर आप पहले से रह रहे हो बीएचयू में तब आपको ये भरना है नेम ऑफ द हॉस्टल। जैसे मैंने बीए किया फिर एमए किया तब मुझे ये भरना पड़ा था, रूम नंबर था मेरा 347 तो मैंने भरा था, और नया जो रूम नंबर है वो आपको बाद में जब अलॉट कर दिया जाएगा तो मिल जाएगा। फॉर ऑफिस यूज है ये, देखिए इसमें ऑफिस से ये लोग भरेंगे, यहाँ डीन का सील लगेगा विथ सिग्नेचर, हॉस्टल सिटी जो भी होगा आपको यहाँ से थोड़ा सा कट करके दे देंगे, है ना। जो भी आपको अगर हॉस्टल का होगा तो हॉस्टल वार्डन का या चीफ वार्डन उसे कहते हैं, या सिटी डेलीगेसी में भी वार्डन होते हैं, उनका रिसिप्ट नंबर सब कुछ यहाँ चढ़ता है, इसीलिए ये ऑफिस यूज का है। चलिए दूसरा पार्ट देखते हैं क्या है। इसमें भी सेम है, sex, male and female, date of birth, weather category का आप भर दोगे, ब्लड ग्रुप अगर आपको पता है भरना चाहिए क्योंकि वो इमरजेंसी में काम आता है। आइडेंटिफिकेशन मार्क्स आप डाल सकते हो, जैसे मैंने डाला था a cut mark on left eyebrow, father's name, mother's name, husband's name in case of married women, ठीक है, अगर महिला है, जैसे हमारी क्लास में एक औरत थी, मतलब कि लड़की थी जिनकी शादी हुई थी, तो ये सब चीज वहां पे काम आता है। Relation to the candidate with guardian, permanent address आपको देना है, पुलिस स्टेशन नियरेस्ट जो भी होगा, रेलवे स्टेशन, सब कुछ आपको लिखना है। अगर आपको पहले इविक्ट किया गया है, रेस्ट्रिक्टेड, डिबेर्ड एंड एक्सपेल्ड आपको किया गया है, तो यस और नो में इसको भरना है। नेम, एड्रेस, टेलीफोन नंबर्स और आउटसाइड वाराणसी, ये देखना भाई लोग, ये देना जरूर क्योंकि ये काम आता है कभी ना कभी। मान लो आपके एक्सीडेंट हो गए, आपका डेटा डिटेल रिकॉर्ड एक तरीके से रहता है हर जगह, ताकि ये आपके काम भी आता है। और अगर आप कभी बदमाशी करते हो, वैसे बीएचयू पनिश नहीं करता है, बट अगर कभी आप बदमाशी करते हो तो ये उनके पास ऑप्शन रहता है कि वो आपको पनिशमेंट दे सकें, ठीक है। इनसाइड वाराणसी अगर हो तो आउटसाइड वाराणसी आपको ये देना है और फाइनली इस पे साइन करके और आपको दे देना है, यहाँ भी लास्ट में साइन करना है। तो ये आपने देख लिया फॉर्म कैसा होता है, क्यों जरूरी है। और एक हमारे कोर्स के बारे में लिटिल सी इंफॉर्मेशन आपको दे दें, हमारी कोर्सेज स्टार्ट हो चुकी हैं और कुछ कोर्सेज अभी आएंगे। अभी फी मात्र बारह सौ पचासी हमने रखा है ऑफर प्राइस में। B H U, J N U, D U या इलाहाबाद किसी भी यूनिवर्सिटी की आप तैयारी कर रहे हो, नो मैटर, आप बेझिझक तैयारी कर सकते हो क्योंकि इस बार भी काफ़ी बच्चों का रिजल्ट हुआ है और डेफिनेटली अगली बार भी होगा। कोर्स फी की रजिस्ट्रेशन अगर आप करना चाहते हो बारह सौ पचास रुपये अभी तक है, अगर आप करना चाहते हो तो अभी कर लो। कोई भी कोर्स हो, LLB में पता ही है आपको, DELHI UNIVERSITY और बीएचयू के दोनों भी कोर्सेज में बच्चों ने निकाला है और एडमिशन भी उन्होंने लिया है। बीए, एमए, एमएसडब्ल्यू का मैं खुद स्टूडेंट हूँ, और एमएसडब्ल्यू या एमलिब कोई भी कोर्स हो आप जरूर हमसे संपर्क करें। डिस्क्रिप्शन में WhatsApp का लिंक है, वहां से आप हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो।
तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपके किस काम आई जरूर हमें बताइएगा। कोई भी क्वेरी हो हमसे जरूर पूछिए, और अगर ये डोजियर आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, हम आपको टेलीग्राम का लिंक है टेलीग्राम पे सेंड कर देंगे। कोई भी क्वेरी हो जरूर पूछा करिए। Thank you so much.